अलो फ्रेंड्स मैसल डॉप्टर सुशिला सेनिक आनेकलोजिस्ट और अपसिटेशन डाइरेक्टर जपू दूर्बीन हॉस्पटिल एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हैं इस नए वीडियो में नहीं जानकरी के साथ फ्रेंड्स आज हम बात करने वाले हैं प्रेगनेंसी और कोरोना वाइरस के बारे में जैसा कि आप सब भी लोग देख रहे हैं कि वापस से कोरोना फैल चुका है बहुत सारी केसिस आ रहे हैं और बहुत सारी लोग अफेक्ट हो रहे हैं ऐसे इस्तिती में अगर जब कोविड पॉसिटिव होगी तो क्या उसको नॉर्मन लोगों से जादा रिस्क होगी, सिवियर्टी जादा होगी, क्या कोविड उसके बच्चे को भी पहुंच जाएगा, या उसके बच्चे पर कोई जनमजद खराबी होने वाली है, और इस प्रेगनेंसी का कोविड की में कैसे ध्यान रखे, क्या आपने डॉक्टर की रूटीन विजिट्स हो कंटीनियू रख सकती है या नहीं रख सकती है, तो इसे बहुत सारे सवाल आपके जहन में भूंग रहे होंगे, कि अब हम क्या करें, अब हम अपने बच्चे की देख़ाल कैसे करेंगे, कैसे हम प्रॉब्लम का सल्यूशन मिलेगा हमें, तो इस वीडियो में हम आपको वही सारी जानकारी देने वाले हैं, जितने पे अपके दिमाग में सवाल आ रहे हैं, उनके सारे जवाब आपको इस वीडियो में आखिर तक मिल जाएंगे, सबसे पहला सवाल हमारे दिमाग में आता होने के चांसे हैं क्योंकि प्रेग्नेंसी एक इम्नल कंप्रमाइश होती है जिसकी लड़ने की शक्ति होती है और प्रेग्नेंट वूमेन नौर्मल वाईरस के इंफेक्शन के लिए ज्यादा सेप्टिबल है तो उनको अपने बचाव लोगों से ज़्यादा रखना चाहिए और अपना ध्यान और जादा रखना चाहिए कि कहीं उनको इंफेक्शन ना हो जाए दूसरा सवाल हमारे दिमाग में आता है कि अगर मुझी कोरोना वाइरस हो गया प्रेग्नेंसी में तो क्या मेरी जो बिमारी है वो दूसरी औरतों से दूसरी लोगों से क्या जादा सिविय क्यों लें होगी तो इसका recommendo कोरोना वार्यस हो जाता है इंफेक्शन हो चाता है तो सकता है कि आपकी डिजीज की सोब have no कारण वही है इम्मिनो कम्रोमाइज स्टेट अफ देगनेंसी बिब्मारी की रणने की शक्ति प्रेगनेंसी में थोड़ी कम हो जाती है इसलिए बिमारी का सिवेर्टी भी बढ़ जाएगा तीसरा सवाल हमारे दिमाग में आता है कि अगर मुझे कोविट वाइलस इंफेक्श हुआ है और आप प्रेगनेंट है तो आपके बच्ची को ट्रांस्मेंट नहीं होता है तो इसलिए दरने और खबराने की जरूरत बिल्कुल नहीं है हम बच्चे पर थोड़ा असर पड़ सकता है लेकिन उसमें किसी प्रकार के कोई जनम जात खराबी नहीं होगी यानि अशरत है कि आप अपना पूरा नौ महीने अच्छे से ध्यान रखें और बच्ची का अपना टेक केर ठीक से करें तो आप इस कोविड वाइरस के इंफेक्शन के साथ भी बच्चे का देख़ाल कर सकती है और स्वस्त बच्चे को चल्म दे सकती है अगर बच्चे पर कोई पढ़ रहा है कोविड वाइरस इंफेक्शन का तो क्या है सच कोई बड़ा इफेक्ट नहीं पढ़ता है बट फिर भी जैसे आप इंपिनों कंप्रमाइज होती है या आपके शरीर में कोई डिजीज हो गई है कोई बिमारी हो गई है जैसे कि आप सांस नहीं ले पा रही है आपको खाली पिने में दिक्कत हो रही है तो डिफिनिटी पर भी उसका फेक्ट पढ़े गःगा ही पढ़ेगा अगर आपका हिमोगलोबी लेवल डाउन जा रहा है आपको आक्सिजन का लेवल कम हो रहा है तो बच्चे को भी औक्सिजन कम मिलेगा तो बच्चे का पर दोब जाता है तो आपके साथ वे महीने में डिलिवरी के दर्फ शुरू हो जाए और बच्चा टाइम से पहले पैदा हो जाए जिसको की प्रीटरम डिलिवरी कहते हैं और कमजोर बच्चा जब शरीर से बाहर आएगा तो फिर हो सकता है कि वो सर्वाइब ना कर पाए और और अपनी डिलिवरी एक ऐसे संस्था में ऐसे इंस्ट्यूट में ऐसे होस्पटल में कराए जहां पे एनाईश्यू की फैसिलिटी हो ताकि अगर बच्चा जनम से पूरू भी पैदा हो रहा है तो उसकर देखबाल की जा सके तो आपके दिमाग में अगला जो सवाल आता ह 丝नाणा है कि अगर में प्रेगनर्सी सचल रही है तो मेरा क्या हॉस्पटर जाना सेफ डॉक्टों को दिखने के लिए क्या मैं डॉक्तर से कंसल्ट करने के लिए हॉस्पटल विजिट्स कर सकती हूं तोहां बिल्कुल आप कर चल्हिंशंब लेकिन आप यह कर सकती हैं कि अ आपको ऑनलाइन भी समझा सकते हैं बता सकते हैं और फिर जब आपकी डॉक्टर बोलते हैं कि नहीं आपको महीने में दो महीने में तो एक बार चेक अपके लिए आना है जिसमें भी बच्छे की धड़कल वगरे चेक करते हैं तो आप अपॉइन्मेंट फिक्स करके जाए ता करके फिर ही आप हॉस्पटल जाहिए और अपने बच्छे की देखवाल को केरी ओन कीजिए प्रेगनेंसी की दोरान जो भी नॉमल टेक करनी होती है वह आपको जरूर करनी है जो डॉक्टर आपको प्रिस्क्रिप्शन में मेडिसिन लिग कर देते हैं वह आपके पास जरू मेडिसिन का बीच में कोई ब्रेक ना लगे और अगर आपके फ्लू की वैक्सिन कोई नहीं लगी है जो कि प्रेगनेंसी में लगाई जाती है वह जरूर लगवा लिजे क्योंकि हो सकता है कि वह भी क्रॉस प्रोटेक्शन में काम आ जाए इसके इलावर टी डैप और लगत है और उसके बाद अपने डॉक्टर के सलहा के साथ जब भी अपॉंट्मेंट फिक्स होता अब आप जाकर दिखा सकते हैं और मेडिसिन टाइम लीजे एक बहुत ही कॉमन सबाव रहता है कि हम घर पर ऐसा क्या कर सकते हैं जिससे कि हमारी इमिनिटी बूस्टर हो जाए को र पानी आप पीती रहेंगे तो अपने बॉड़े के टॉक्सिंस बाहर निकलते रहेंगे बच्चे में आपके शरीद में पानी की कमी नहीं होगी दूसरा इंपॉर्टेंट है कि अपने आपको भूखा ना रखिए हर दो घंटे में कुछ ना कुछ आपको जरूर खाना है उ आप उसमें बहुत सरे एक्सपेरिमेंट कर सकती हैं इसके अलावा फूट्स लिए और आप सीजनल फूट्स एड़ाउन कर सकती हैं जो कि अभी मार्केट में अवेलेबल हैं जिसमें के आमला अप अच्छे से ले लीजिए अमरूद ले सकती हैं आम ले सकती हैं क्वाइर दियान रखना है कि आपको घर पे ही रहना है अगर आपको करने बाहर बहुत है अगर पिसे तूर रहना है अगर ऋपर ऑप जी ओब फिवयर लिवर मासक को मस को टच नहीं करना है। अशलावा जब भी आपको खासी चशी का आती है तो आप अपना पुहनी प्राइज के इस्तिमाल की जब आपको लगता है आपनी टाच किया है तो बाए बार बार अपने हाथ दोते रहे हैं और हाथ दोने के सावन को इस्तिमाल कीजिए कम से कम 20 सेकंड तक रगड़ के हाथ होने हैं और अगर आप किचिन में काम करती है तो आपको अगर आग लग सकती है बहुत बड़ा रिस्क है आपको अगर वाइरस इंफेक्शन से आपने अपना बचाव रखा है और अभी तो नेगेटिव है और आपको लेबर पें सकती है जो कोवीड नेगेटिव वाइरस या कोवीड नेगेटिव मदर्स के डिलिवरी कराई जाती है जहां कि आप अपने और अपने बच्चे को सुरक्षित रूप से जन्म दे सकें और कोवीड इंफेक्शन लेके ना आए लेकिन किसी कारण वर्ष अगर आप कोवीड पॉजिटिव हैं तो आप ऐसे हस्पटल में चाहिए कि जो कोवीड पॉजिटिव मदर्स के रिखभान करते हैं उनके पास पूरी टीम होती है पूरे साधन होते हैं जिससे कि वह आपकी सेफ डिलिवरी करा सकती है और डिलिवरी होने के बाद एक बहुत बड़ा कॉशन हम दिमाग में आता है कि क्या हम बच्चे को ब्रेस्ट फीड करा सकते हैं या नहीं करा सकते क्योंकि अगर आप कोवीड नेगेटिव हैं जब तो आप सेफ लिदुद पिला ही सकती उसमें तो कुछ पूछना ही नहीं है लेकिन अगर आप फोड़ी पॉजिटिव हैं तो फिर रिपोर्ट्स और काफी स्टडी सामने आई हैं जिसमें यह कहा गया है कि ब्रेस्ट फीडिंग से बच्चे को कोविड वायरस इंफेक्शन नहीं फैलता है तो आप सेफली दूद पिला सकती है लेकि जब भी दूद पिलाएं मास्क लगा के रखें हैं वाश करके फिर ही बच कि बच्चे की रिमान पूरी की जा सके तो मैं समझती हुए बापको समझ में आ गया होगा कि प्रेग्डेंसी और को दोनों को साथ कैसे लेके चले के को अपनी जाने वाला नहीं है तो हमें उसके साथ रहना सीखना पड़ेगा और उसके साथ रहने के यिए हमें सबसे पहल आपने को लोगों से नहीं मिलना बहुता लोगों से इस्टेंस रखनी है unto आप पर जडी आपना कोरोना वायर आप से शरूर करेंगे color लुक्स्देड हो जब करेंगे नहीं किया है ताप उसे जरूर कर लीजे हम आपसे फिर मिलेंगे नए वीडियो में नहीं जानकारी के साथ तब तक नमस्कार